जै माता दिमित्रो आप सभी का आपके अपने चैनल एस्टुफिंड अंशु में स्वागत है मैं डॉक्टर अंशु गुपता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ धनुराशी का कैसा रहेगा साल 2022 सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी, मल्टिनेशनल इंटरनेशनल नौकरी के पॉइंट अफ यू से या वेफसाय के लिए कैसा रहेगा साल 2022 आपकी धनुराशी है, धनुलगन है या आपके नाम से धनुराशी बनती है तो आज का इवीडियो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट होने वाला है बहुत ही यूनिक जानकारी आपको देने जा रही हूँ कि साल 2022 में कि आपको सरकारी नौकरी मिलेगी बहुत समय से सरकारी नौकरी के लिए एक्जाम दे रहे हैं I.S. I.P.S. करना चाते हैं पर योग नहीं बन पा रहा है कोशिश करने के बाद एक या दो नमबर से रहे जाते हैं जो लोग मल्टिनेशन और इंटरनेशन कंपनी में जॉब चाते हैं जॉब नहीं मिल रही है हर चीज से हम लोग योगे हैं उसके बाद भी हमें नौकरी नहीं मिल पा रही है क्या साल 2022 भी इसी तरीके से जाएगा अब तक साड़े साथी चल रही थी क्या साल 2022 भी हमारा ऐसा ही निकलेगा हमारी परेशानिया कभी खत्म होंगी या नही विफसाई में अभी तक तरक्की नहीं मिल पा रही थी बहुत मेहनत करने के बाद भी सरफ घर-घर चल भारा था क्या 2022 भी ऐसा ही रहेगा क्या 2022 में हमारे जीवन में तरक्की आएगी खुशाली आएगी जानना चाहते हैं न ये सबी प्रशनों के उत्तर तो वीडियो कौन तक सरूर देखेगा और वो इंपोर्टन बात जो आपको साल 2022 में विशेश तोर पर धियान रखनी है और बिल्कुल भी नहीं करनी है ऐसे कौन से उपाएं हैं जो इस साल आपको सरूर करने चाहिए जिनसे आपका जीवन खुशाल होगा आपके जीवन की सभी परकार की परिशानिया दूर होंगी तो वीडियो को अन तक सरूर देखेगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब सरूर कर ले बेल नोटिफिकेशन को आउन करें जिससे आपको जोतिश, फास्तू, अंगशास्त्र और अपने धर्म से संबंदित सबी वीडियो देखने को मिले और आप उनसे लाब उटा सके सरकारे नोकरी के लिए सबसे पहले आपको अपनी जनम पत्री में दशंभाव देखना होगा क्या आपका दशंभाव मजबूत है? उसके साथ सूरे की मजबूती भी बहुत जरूरी है यदि आपकी जनम पत्री में सूरे मजबूत है, सूरे स्ट्रॉंग है पाप कराहों से ग्रसित नहीं है, सूरे वीग नहीं है तो साल 2022 में एप्रिल के बाद से आपकी सरकारी नौकरी के पूर्ण योग बन रही है आपको सरकारी नौकरी सरूर मिलेगी जो लोग बहुत समय से एक्जाम दे रहे थे, सरकारी नौकरी के लिए एक्जाम नहीं क्लियर हो रहे थे उनके एक्जाम भी क्लियर होंगी बहुत अच्छा योग बन रहा है क्योंकि 28 अप्रिल से आपकी शनी की साड़े साती भी समाप्त हो रही है जो परेशानिया आपने पिछले साड़े सालों में उठाई है अब वो परेशानिया सब दूर होंगी और साल 2022 आपके लिए बहुत सारी खुशिया लेकर आ रहा है नौकरी के लिए बहुत परेशान थे नौकरी नहीं मिल पा रही थी क्योंकि साड़े साती भी चल रही थी तो आपको नोकरी भी ज़रूर मिलेगी और साड़े साती से related परेशानिया भी अब आपके समाप्त हो रही है आपके जीवन में खुशी आ रही है जो लोग प्राइवेट नौकरी यानि की मल्टिनेशल या इंटरनेशनल कंपनी में जॉब चा रहे थे परन्त उन्हें जॉब नहीं मिल पा रहे थे आपकी कौलिफिकेशन भी अच्छी है जनम पत्री म लिए प्रियास कर रहे थे पर मन मताबिक नौकरी नहीं मिल रही थी तो जून से बहुत अच्छे योग हैं आपके आपको बहुत अच्छी जॉब मिलेगी प्रियास करिए आपकी जॉब आपका इंतिजार कर रही है जो लोग विदेश जाकर पढ़ने की सोच रहे थे बहुत अच्छा समय है आप विदेश जा सकते हैं पूरे पूरे योग बन रहे हैं विदेश जाकर नौकरी के भी पूरे योग हैं विदेश जाकर विपार करने के भी पूरे योग हैं और इसके साथ ही साथ यदि आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारे करने की सोच रहे है या किसी विदेशी कमपनी से जूटने की कोशिश कर रहे हैं तो बहुत अच्छा समय चल रहा है आपका आप इस समय प्रयास करेंगे तो आपको विदेश जाने के पूर्ण योग बन रहे हैं और विदेश से आपको लाग मिनने के पूरे-पूरे योग हैं विपारियों के लिए कैसा रहेगा साल 2022 क्योंकि विपारियों ने भी बहुत सारी परेशानिया उठाई हैं साल 2022 कैसा रहेगा इसी आज में क्योंकि अब तक सिर्फ उनको लाब इतना ही हो रहा था कि वो अपना घर खर चला पा रहे थे savings नहीं थी, कोई नया कारे नहीं था, कोई खुश्या नहीं मिल पा रही थी पर साल 2022 में अगस के बाद से आपका समय काफी अच्छा है आपको आपके विपार में अच्छा खासा मुनाफ़ा होगा और यहां तक कि आप कोई नया कारे भी शुरू करेंगे आपके एक विपार के चलते चलते आप दूसरे विपार भी शुरू कर सकते हैं पर यहां पर आपको ध्यान देना है कि आपने ये विपार पार्टनर्शिप में नहीं करना है क्योंकि ये साल आपको पार्टनर्शिप नहीं फलेगी जो भी आप वेपार करने की सोच रही है उसे आप स्वेम करिए आप स्वेम करेंगे तो लाब होगा पार्टनर्शिप में करेंगे तो हानी होगी तो वेपार जो भी दूसा करने की सोच रही है स्वेम करिए आने था परेशानी उठानी पर सकती है वेपारियों के लिए भी य पैसा भी आपके पास रुक नहीं पा रहा था तो आपके पास पैसा भी रुकेगा क्योंकि जॉब आपको बहुत अच्छी मिल रही है विपार में आपको लाब रहेगा भागे का आपको पूरी तरीके से आपका सैयोग करेगा तो धनकी और आर्थिक सिती ये साल आपकी पैसे में जल में हल्दी गुड और चने की दाल डाल कर केले के पेड़ पचड़ानी है ये आपने उपाये वीरवार से शुरू करके रोज करना है उसके बाद आपने विश्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी रोज करना है अब आपको जो भी समस्या आ रही है उसकी आपने काम ना है और गाये को टच करके आपने कामना करनी है आपको जीवन में जो ही चाहिए यदि आप एक्जाम दे रहे हैं तो एक्जाम क ecology वाले बहुत सारे बच्चे हैं जो बोर्ड के एक्जाम दे रहे हैं तो अपने अच्छे मांक्स की अपने पढ़ाई में कांस्ेंट्रेशन की कामना करिए जो लोग जोब सर्च कर रहे हैं तो अच्छी जोब की कामना करिए जो लोग विदेश जाना चाते हैं तो आप विदेश की कामना करिए जो लोग सरकारी नौकरी पाना चाते हैं सरकारी नौकरी की कामना करिए आप की उपाय करेंगे तो आपकी इच्छा सरूर पूर्पूर्ण होगी और आपके जीवन में आ रही सबी बाधाएं दूर होंगी और आपका जीवन सध्याव के लिए खुशाल बना रहेगा तो मित्रों यह ती जानकारी कि धनुराशी का कैसा रहेगा सरकारी नौकरी नौकरी और वेपार के दिस्टी से साल 2022 उमीद करती यह वीडियो आपके लिए बहुत ही लापकारी साबित होगा वीडियो को जादा से जादा दोस्तों और इश्यदारों शेयर करें वीडियो तो सम्मध्यत यह दिया आपका कोई प्रेशन है तो कमेंट बॉक्स में लिख़रा पूर सकते हैं अपने चैनल एस्ट्रफरनेंश को सब्सक्राइब जरूर कर लें बेल नोटिफिकेशन को अन करें आप मुझे फेस्बुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं वहां भी डेली अपडेट्स रहते हैं डेली का राशिफल होता है डेली का पंचांग होता है और बहुत यूसफुल काम के टिप्स होते ह हैं तो करिए फेस्बुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो जै मात अदी आपका दिन शुब हो